Hey guys, welcome back to my channel happy hours. तो कैसे हैं आप लोग? तो Happy Hours में आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ गर्मियों का रामबाण इलाज, जो कि है aam panna. बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ इसको हम बना के तैयार करेंगे और टेस्ट तो इसका बहुत ही ज़्यादा लाजवाब होता है। बड़ों से लेकर बच्चों तक ये सबको बहुत पसंद आता है और गर्मियों का तो ये इलाज है ही। तो चलिए फिर गर्मी को दूर भगाएँ, जल्दी से झटपट aam panna बनाएँ। Aam panna बनाने के लिए हमको चाहिए मेन इंग्रेडिएंट्स, जो कि है आम। तो हमने यहाँ पे दो कच्चे आम लिए हैं, ये दो बड़े साइज़ के कच्चे आम हैं। आपको क्या करना है, सबसे पहले इन्हें छील के कट कर लेना है पीसेस में। आप चाहें तो इन्हें डायरेक्ट बॉईल भी कर सकते हैं, लेकिन मुझे क्या डर लगता है ना, जो काफ़ी बार ऐसा होता है कि आम जो होते हैं बाहर से बिल्कुल ठीक होता है, लेकिन अंदर से ना उनमें कीड़े वगैरह होते हैं, तो उस चीज़ को अवॉइड करने के लिए मैं कट करके ही यूज़ करती हूँ। आप दोनों तरह से यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए, मैंने आम को इस तरह से पीसेस में कट कर लिया है, जिसको मैं ऐड कर रही हूँ एक कढ़ाई में। और कट करने के बाद भी इसको मैंने एक बार वॉश कर लिया था। तो अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक कप पानी। आप चाहें तो इन आम को कुकर में भी बॉईल कर सकते हैं, अच्छे से तब तक गल नहीं जाता, तो दो सीटी आने तक आप इनको पका सकते हैं। लेकिन मैंने इसको पीसेस में कट कर लिया है ना, तो कढ़ाई में भी ये इजीली गल जाते हैं। तो अब हम इसको पकने के लिए छोड़ देंगे जब तक ये अच्छे से गल नहीं जाते। तो इसको कवर कर देते हैं, लगभग पाँच मिनट में ही ये पक के तैयार हो जाएँगे। तो पाँच मिनट हो गए हैं, देखते हैं हमारे आम पके हैं या नहीं। ये देखिए, बिल्कुल अच्छे से कुक हो गए हैं। आप एक आम को प्रेस करके देख सकते हैं, इस तरह से देखिए कितने सॉफ्टली ये कट हो रहा है। तो ये पक के बिल्कुल तैयार है। अब हमको आम को और नहीं पकाना है और इनको हमने पहले गैस की फ्लेम को बंद करके कम्प्लीटली ठंडा कर लेना है। तो आम जो है हमारे देखिए कम्प्लीटली ठंडे हो गए हैं और एक मिक्सिंग जार में अब मैं इसको ट्रांसफ़र कर रही हूँ। आम ऐड करने के बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ चीनी। यहाँ पे मैंने चार चम्मच चीनी लिया है बड़े वाले चम्मच से। अब इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच जीरा पाउडर। जीरा पाउडर ये भुना हुआ जीरा पाउडर है। जीरा को भून लीजिए और उसको पीस लीजिए, जीरा पाउडर बनके तैयार हो जाएगा। खट्टा मीठा चटपटा टेस्ट आने के लिए अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर और थोड़ा सा लगभग एक चौथाई चम्मच मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ इलायची पाउडर। इससे क्या है ना, टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़िया हो जाता है। इलायची पाउडर डालना कम्प्लीटली ऑप्शनल है। अब मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ एक चम्मच काला नमक।
तो aam panna को और भी ज़्यादा तरोताज़ा बनाने के लिए मैं यहाँ पे पुदीना ऐड कर रही हूँ। लगभग 20 से 25 पत्तियाँ मैंने यहाँ पे पुदीने की ली है। इसको ऐड करने के बाद हमने इसका एकदम स्मूथ पेस्ट बना के तैयार कर लेना है। तो ये देखिए, एकदम स्मूथ पेस्ट मैंने ये बना के तैयार कर लिया है। अब यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, इस पेस्ट को आप स्टोर करके रख सकते हैं हफ्ता दस दिन के लिए। फ्रिज में एयर टाइट कंटेनर में पैक करके रख दीजिए और जब आपका मन करे आप इससे aam panna बना के पी सकते हैं। तो इसको आप स्टोर भी कर सकते हैं। तो चलिए फिर आपको इसको बनाना कैसा है वो मैं दिखाती हूँ।
तो यहाँ पे मैंने दो ग्लास ले लिए हैं, जिसमें मैं ऐड कर रही हूँ थोड़ा थोड़ा पानी। पहले हमको पानी को फुल नहीं भरना है, बस इस चीज़ का ध्यान रखिएगा ताकि एक बढ़िया फ्लेवर आपका aam panna का आए। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा थोड़ा पानी लिया है और अब इसमें ऐड करेंगे पेस्ट। तो एक एक बड़े चम्मच भर के मैं यहाँ पे aam panna इसमें ऐड कर रही हूँ। आपको पानी पहले थोड़ा इसलिए रखना है ताकि जो ये पेस्ट है ना पानी में अच्छे से घुल जाए। अगर आप फुल ग्लास पहले ही पानी भर देंगे ना तो ये पेस्ट जो होता है काफ़ी थिक होता है, तो घुलने में जो है ना थोड़ा सा टाइम लग जाता है। तो इसीलिए पहले आप अगर थोड़े पानी में इसको घोल लेंगे ना तो बहुत ईजी हो जाएगा और जल्दी से ये घुल भी जाएगा। तो ये अच्छे से देखिए घुल गया है। अब इसमें बाकी पानी ऐड कर देंगे और आप इसमें चिल्ड पानी ऐड करिए, बहुत ज़्यादा टेस्टी ये लगेगा। अब इसमें आइस क्यूब्स ऐड करेंगे। तो बस अब इसको गार्निश कर दीजिए थोड़े से पुदीना पत्ती के साथ और आपका ये टेस्टी टेस्टी aam panna बनके बिल्कुल तैयार है। अगर आपको मीठा या नमक ज़्यादा चाहिए तो आप उसको अलग से भी ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पे तैयार है आपका aam panna. I hope आपको ये रेसिपी पसंद आई हो। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। चैनल पे आप मेरे नए हैं तो चैनल को कर दीजिए जल्दी से सब्सक्राइब और इन्जॉय करिए बढ़िया बढ़िया रेसिपीज़ को। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट टाइम happy Hours में नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.